नमस्कार, आप देख रहे हैं next9awaz, मैं हूं आपके साथ सिराज। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि Yuvraj Singh ने एक बड़ा बयान दिया है जिसको लेकर अब क्रिकेट जगत में खलबली मच गई है। बता दें कि Yuvraj Singh ने एक इंटरव्यू में महेंद्र सिंह धोनी के साथ दोस्ती को लेकर एक चौंकाने वाला बयान दिया है। उन्होंने कहा कि उनके और धोनी के बीच कभी भी करीबी वाली दोस्ती नहीं रही। उन्होंने यह भी कहा कि वे और धोनी साथ में क्रिकेट खेलने के कारण दोस्त थे, लेकिन क्लोज फ्रेंड कभी नहीं रहे। जी हां, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, Yuvraj Singh ने इस दौरान अपने क्रिकेट करियर में धोनी के साथ बिताए लम्हे को जो है याद किया और उसको लेकर विस्तार से बातचीत की। बता दें कि टीआरएस क्लिप पर एक चैट शो में यूवी ने कहा कि मैं और माही कभी क्लोज फ्रेंड नहीं रहे हैं, हम साथ में क्रिकेट खेलने के कारण दोस्त थे, लेकिन माही और मेरी लाइफस्टाइल बिल्कुल ही अलग थी, इसलिए हम लोगों में कभी करीबी दोस्ती नहीं हुई। उन्होंने आगे कहा कि यह ज़रूरी नहीं कि तुम्हारे साथी खिलाड़ी मैदान के बाहर तुम्हारे बेस्ट फ्रेंड रहें, हर किसी के ज़िंदगी जीने का तरीका अलग होता है। किसी भी एक टीम को देख लो, सभी ग्यारह खिलाड़ी बाहर एक साथ तो नहीं ही घूमेंगे। बता दें कि Yuvraj Singh आगे बताते हैं कि मैं और माही जब मैदान में उतरते थे तो हम दोनों ही देश के लिए अपना हंड्रेड परसेंट देते थे। माही कप्तान थे और मैं उप कप्तान, इसको लेकर हमारे फैसलों में मतभेद हुआ करते थे। उनके कुछ फैसले ऐसे थे जो मुझे पसंद नहीं आते थे और मेरे कुछ फैसले ऐसे थे जो उनके समझ से परे थे। यह हर टीम के साथ होता है। युवराज ने इस दौरान एक दूसरे की मदद करने का भी जिक्र किया। उन्होंने बताया कि कैसे उन्होंने एक बार धोनी को शतक पूरा करने में मदद की थी। उन्होंने यह भी बताया कि धोनी ने भी एक बार उनकी फिफ्टी पूरी करने में साथ दिया था। युवराज ने अपनी बातचीत में उस लम्हे का भी जिक्र किया जब धोनी ने उन्हें करियर की सलाह दी थी। उन्होंने बताया कि जब मैं करियर के आखिरी दौर में था और मैं अपने भविष्य के बारे में स्पष्ट नहीं था तो मैंने धोनी की सलाह मांगी और वही शख्स थे जिन्होंने मुझे बताया कि चयन समिति फिलहाल तुम्हारे बारे में कुछ नहीं सोच रही है। मेरी स्थिति यह थी कि मुझे वास्तविक स्थिति पता चले कि आखिर चल क्या रहा है। यह वर्ल्ड कप दो हज़ार उन्नीस से ठीक पहले की बात है और यह सच है। युवराज आखिरी में कहते हैं कि वो भी रिटायर हो गए हैं, मैं रिटायर ले चुका हूं और जब हम मिलते हैं तो दोस्त की तरह मिलते हैं। हमने हाल ही में साथ में एक ऐड भी शूट किया था। इस दौरान हमने पुरानी बातों को याद करते हुए खूब मस्ती मजाक भी की। इस इंटरव्यू के बाद अब क्रिकेट जगत में खलबली मच गई है। कहीं ना कहीं धोनी और रिश्तों में जो है कटास एक देखी जा सकती है और जिसको लेकर फैंस भी अब काफी हताश नजर आ रहे हैं। फिलहाल धोनी और Yuvraj Singh के रिश्ते पर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप देखते रहें next9awaz.